Hello everyone, very welcome to NET JRF Solutionist. मैं Abhishek Kumar Jha. कैसे हो आप सभी लोग गाइस, क्या हाल चाल है? ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देना है, आप लोग को पता ही है क्योंकि हम लोग डिस्कशन करते ही थे, मैंने अभी तक इसे वीडियो बनाया नहीं था, लेकिन ये आपको इन्फॉर्मेशन देनी है कि जो अभी EMRS की वैकेंसीज आई हुई हैं 2023 की, जिसमें हम लोग EKLAVYA MODEL RESIDENTIAL SCHOOL EMRS की जो वैकेंसी आई हुई है, आपको पता है इसमें टीजीटी का भी है और पीजीटी का भी है। तो बेसिकली ये वीडियो आप लोगों को ये बताने के लिए है कि एक तो आज इसकी लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट जुलाई। I hope आप लोगों ने एप्लीकेशन भर लिए होंगे, अप्लाई कर लिया होगा आप सभी लोगों ने। अगर नहीं किया है तो एक बार ज़रूर देख लेना, बहुत ही अच्छी वैकेंसी ये है और बहुत ही बढ़िया नौकरी है ये, ठीक है। इसी बारे में सारा इन्फॉर्मेशन मैं बताऊंगा आप लोगों को। बेसिकली इसमें <clears throat> आपको पता ही है कि जो नंबर ऑफ सीट्स वगैरह हैं, है ना, देखिए इसका लास्ट डेट वगैरह सब हो गया है, आज, आज, आज इसका लास्ट डेट है। इसमें जो नंबर ऑफ सीट है वो काफ़ी अच्छी है, आप अगर ध्यान से देखो पीजीटी के लिए तो जो सब्जेक्ट हम लोग पढ़ते हैं ज्योग्राफी का, टोटल 154 सीट है, जिसमें 64 अनरिजर्व के लिए है, 15 ईडब्ल्यूएस के लिए है, ओबीसी के लिए 41 है, एससी के लिए 23 है और एसटी के लिए 11 है। वहीं अदर्स जो हैं उनके लिए रेस्पेक्टिवली 1 2 3 सीट्स। ये इन्फॉर्मेशन है अपनी, ठीक है। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। मैं आपको बताता हूँ सीधे इसके बारे में कि ये वैकेंसी में क्या-क्या चीज़ें आपको चाहिए। एग्जामिनेशन पैटर्न के ऊपर बेसिकली हम बात करेंगे। देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न का है ये, आप इसको समझिए कि ये एग्जाम कई सारे पार्ट्स में डिवाइडेड है, टोटल 6 पार्ट हैं इसके, ठीक है। इसमें से कि इसको मैं आपको बहुत ही सामान्य तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। 6 पार्ट हैं टोटल इसमें, इसमें से कि इसमें इसको हम 3 कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। जैसे इसका पार्ट 1 कैटेगरी 1 है, पार्ट 2 कैटेगरी 2 है और पार्ट 3 कैटेगरी 3 है। ये जो पहला वाला है ये कॉमन होगा सबके लिए, दूसरा वाला आपका सब्जेक्ट होगा और तीसरा वाला जो है ये सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है, ठीक है। इसको बताता हूँ, इसमें हिंदी और इंग्लिश का लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी टेस्ट है। लैंग्वेज अंग्रेजी भाषा का एक न्यूनतम जो आवश्यकता है वो आपको आनी चाहिए, बोलने लिखने पढ़ने। हिंदी भाषा भी आपको बोलने पढ़ने और लिखने आनी चाहिए। तो ये तीन कैटेगरीज में डिवाइडेड है। पहली कैटेगरी जो है फर्स्ट वाली है, इसको हम पार्ट 1 कहेंगे। इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं पचास, फिफ्टी क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। जबकि जो पार्ट 2 है इसमें आपको टोटल नंबर मिलने वाले हैं क्वेश्चंस के एटी, एट जीरो, और नंबर 3 में 20 मिलने वाले हैं, दस दस क्वेश्चन फ्रॉम ईच। ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, इसका जो मार्क्स है वो ऐड नहीं होगा आपके एग्जाम में। लेकिन सबसे जरूरी बात।
अगर आपने ये क्वालिफाइंग वाला हिंदी और इंग्लिश का क्वालिफाई नहीं किया तो आपका बाकी पेपर चेक नहीं होगा। This is just like UPSC. अगर आपने सी सेट क्वालिफाई नहीं किया तो आपका प्रीलिम्स का जो जीएस का पेपर है वो चेक नहीं होगा। सिमिलरली ऐसे जो जीएस के पेपर होते हैं उसमें भी अगर आपने, है ना, जो क्वालिफाइंग पेपर्स होते हैं, अगर क्वालिफाई नहीं किया आपने तो आपका अगला पेपर चेक नहीं होगा। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, मतलब कि अंग्रेजी भाषा की जानकारी और हिंदी भाषा दोनों की जानकारी होनी बहुत ही आवश्यक है। इसमें आप अगर देखोगे तो मैं इसको डिवाइड कर देता हूँ आपके आपके सहजता के लिए कि जो सब जो इसमें एग्ज़ाम है, मैं आपको बता देता हूँ एक एक करके। एग्ज़ाम में Paper 1 को भी काफ़ी अच्छे से इन लोगों ने डिस्क्रिमिनेट किया है। जैसे देखो आप यहाँ पर जनरल अवेयरनेस के टोटल टेन क्वेश्चंस होंगे, रीजनिंग एबिलिटी के टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे, आईसीटी यानी कंप्यूटर के टोटल टेन क्वेश्चंस होंगे और टीचिंग एप्टीट्यूड के टोटल टेन क्वेश्चंस होंगे। सब मिला करके टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस होंगे जो आपके मार्क्स में ऐड होंगे। ये है आपका पार्ट वन। पार्ट टू में अगर आप ध्यान से देखोगे तो सेवेंटी क्वेश्चंस जो हैं वो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड हैं, जबकि रेस्ट फाइव प्लस फाइव यानी कि टेन टेन क्वेश्चंस जो होंगे इसमें आपका जो पेडागॉजी हो गया उससे होगा और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 इससे होंगे। पांच पांच क्वेश्चंस यहाँ से फिक्स हैं कि आएंगे। ये नंबर तो आपके फ्री वाले हैं, ठीक है। इस तरीके से टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं 80 यहाँ पर और टोटल यहाँ पर हो गए 50, तो टोटल कितने हो गए आपके 130। आपका जो फाइनल स्कोर बनेगा वो इसी मार्क्स से बनेगा। लेकिन जो आप नीचे की तरफ देख रहे हैं ये है लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी टेस्ट। इसमें आपकी जनरल इंग्लिश और जनरल हिंदी के 10 मार्क्स ईच सब्जेक्ट से होंगे, यानी कि टोटल 20 क्वेश्चंस होंगे 20 मार्क्स के। अगर ये पार्ट आपने क्वालिफाई नहीं किया तो बड़ी समस्या ये है कि आपका जो रेस्ट पेपर है वो चेक नहीं किया जाएगा, मैंने पहले ही बताया आपको। जबकि मिनिमम मार्क्स इसमें लाना कितना जरूरी है, 40%। मिनिमम 40% आपको इसमें से सही करना है, ठीक है। अब आप ऐसा समझ लीजिए कि अगर आप 40% मार्क ले आते हैं तो आपका बाकी रेस्ट पेपर भी चेक होगा। तो देखिए आप में से बहुत सारे लोग अंग्रेजी भाषा से बहुत डरते हैं, जहाँ तक मैं देख पाता हूँ। अंग्रेजी भाषा के ऊपर थोड़ी कमांड बनाइए क्योंकि यहाँ पर आपका टेस्ट होगा, ठीक है। अब चलते हैं हम इसके सिलेबस की तरफ, ठीक है। ये तो था एग्जाम का पैटर्न। अब चलते हैं इसके हम सिलेबस की तरफ। सिलेबस को जानने से पहले मैं आपको थोड़ी बातें बताना चाहूंगा कि इसका जो नॉलेज सब्जेक्ट वाला जो है इसका सेक्शन, इसके लिए ज्योग्राफी अगर आपका सब्जेक्ट है तो आप सभी लोग जुड़ सकते हैं मेरे साथ Unacademy पे। यहाँ पर आपको मेरे ज्योग्राफी के जो कोर्सेज हैं सिस्टमेटिकली मिल जाते हैं, जैसे कि इसमें आपको geomorphology, climatology, oceanography, environment, population geography, settlement geography, practical geography, geography of India, settlement, cultural geography, है ना, मॉडल्स एंड थियरीज, ये सारी चीज़ें आपको सिस्टमेटिकली पढ़ाई जाती हैं Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन में। ये पेड कोर्सेज होते हैं जहाँ पर आपको कंप्लीट बैच का एक्सेस मिलता है। आप मेरी हर एक क्लास को देख सकते हो और सबसे अच्छी बात यह है कि Unacademy 25% का डिस्काउंट ऑफर भी दे रही है आप लोगों को, आप ये भी देख सकते हैं। वैसे इसका लास्ट डेट है, आज भी मैंने बताया था आप लोग को कि थर्टी फर्स्ट जुलाई, कोइंसिडेंस है कि थर्टी फर्स्ट जुलाई EMRS का भी लास्ट डेट है और Unacademy सब्सक्रिप्शन का भी ये लास्ट डेट है, डेट है। 25% डिस्काउंट का सब्सक्रिप्शन चलता रहेगा बट डिस्काउंट जो है खत्म हो जाएगा रात को 12 बजे। ये ऑफर एक्सटेंड हुआ था, आप इसमें code ABHISHEKJ डाल करके सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ठीक है, अगर आपको सब्जेक्ट पढ़ना है तो आप यहाँ पर जुड़ सकते हैं मेरे साथ। अब चलते हैं हम सिलेबस की तरफ। देखिए इसमें एक सेक्शन आपका जनरल अवेयरनेस का है, जैसे कि मैंने आपको बताया ही था पीजीटी के लिए, और दूसरा जो सेक्शन है पीजीटी ज्योग्राफी के लिए सिलेबस है। तो पहले हम सेक्शन वन देख लेते हैं। देखिए इसमें आपसे जनरल अवेयरनेस, करंट अफेयर के टॉपिक्स पूछे जाएंगे, basically specially field of education से रिलेटेड रहेंगे, ऐसा नहीं कि यूपीएससी वाला जो होता है। और रीजनिंग एबिलिटी देख लीजिए आप, रीजनिंग क्वेश्चंस हैं, पजल्स हैं, सिटिंग अरेंजमेंट है, डेटा सफिशिएंसी है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, वर्बल रीजनिंग है, है ना, इनक्वालिटी, ब्लड रिलेशन है, सीक्वेंसेस सीरीज है, डायरेक्शन टेस्ट है। जो आप लोग Paper 1 में पढ़ते हो ना रीजनिंग, वही सब कुछ इसमें भी आएगा, यूजीसी नेट वाला ही सारा कुछ इसी में कवर हो जाएगा आपका। फंडामेंटल आईसीटी आपके यहाँ पर कंप्यूटर, कंप्यूटर से रिलेटेड चीजें आपको पढ़नी है। टीचिंग एप्टीट्यूड जो आप लोग पढ़ते हो Paper 1 में, वही यहाँ पर भी है। तो कुल मिला जुला करके इसका ये रीजनिंग वाला नॉलेज ऑफ आईसीटी हो गया, टीचिंग एप्टीट्यूड, ये तीन यूनिट तो आपके यूजीसी नेट से मिलते हैं बहुत ही हूबहू, तो आपको एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं डालना पड़ेगा। वहीं पेडागॉजी बेस्ड जो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस हो सकते हैं और न्यू एजुकेशन पॉलिसी रिलेटेड भी क्वेश्चंस आएंगे यहाँ पर। और जो जनरल इंग्लिश है, जनरल इंग्लिश में जो कि क्वालिफाइंग वाला है और जनरल हिंदी जो क्वालिफाइंग वाला है, इसमें देख लीजिए वर्ब्स होंगे, टेंस का जानना बहुत जरूरी है, टेंस क्या होता है, वॉइसेस क्या होते हैं, एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस क्या होता है, सब्जेक्ट रिलेटेड जैसे वर्ब एग्रीमेंट, आर्टिकल्स, कॉम्प्रीहेंशन भी आएगा, कॉम्प्रीहेंशन मतलब आरसी वाला सेक्शन भी आएगा, फिलिंग द ब्लैंक्स भी रहेगा, एडवर्ब रहेंगे, एरर करेक्शन रहेगा कि कौन सा स्टेटमेंट गलत लिखा है सही बताइए या गलत पहचानिए, सेंटेंस रीअरेंजमेंट रहेगा, अनसीन पैसेजेस रहेंगे, वोकैबुलरीज रहेंगी, antonyms, synonyms, grammar, idioms and phrases रहेंगे। ये सारी चीजें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। तो ये बहुत जरूरी है गाइस, बहुत डिटेल में है, ये क्वालिफाइंग जरूर है लेकिन छक्के छुड़ा देगा सबके, इसकी गारंटी तो मैं देता हूँ आप लोगों को, क्योंकि जनरली जब बताया जाता है कि बहुत ही सामान्य पेपर होगा, पेपर अक्सर कठिन आ जाता है।
और हिंदी की हम बात करें तो इसमें संधि पढ़ना पड़ेगा, समास है, विलोम शब्द है, पर्यायवाची शब्द है, सामान्य अशुद्धियाँ हैं, वाक्यों के लिए एक शब्द है, मुहावरे लोकोक्तियाँ हैं, अपठित गद्यांश, इन सब पर आधारित प्रश्न होंगे। मुझे मौका मिलेगा, मैं इसके ऊपर सीरीज चलाऊँगा, इंग्लिश के ऊपर भी और हिंदी के ऊपर भी, ताकि आप लोगों को कठिनाई ना हो EMRS की वैकेंसी क्लियर करने में। ठीक है, जल्दी ही इन सब के ऊपर भी हम लोग कुछ ना कुछ जरूर करने वाले हैं। ये हो गया Paper 1 का सिलेबस। ठीक है, अभी हम चलेंगे Paper 2 की तरफ। ये कंपलसरी है, क्वालिफाई नहीं बल्कि इसके मार्क्स ऐड होंगे Paper 1 के। वहीं अगर हम पीजीटी ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी का जो सिलेबस है, इसमें ज्योग्राफी अगर आप देखोगे आप तो ज्योग्राफी एज अ डिसिप्लिन क्या है इसके बारे में पूछा गया है। ठीक है, ब्रांचेस है ज्योग्राफी के ये रहेंगे इसमें, अर्थ के बारे में रहेगा जो हम लोग पढ़ते हैं बेसिकली जियोमॉर्फोलॉजी में, भू आकृति विज्ञान में जो हम लोग पढ़ते हैं, सारा कुछ तो नहीं है, बहुत ही शॉर्ट में सिलेबस है इसका, बहुत ही शॉर्ट में। ठीक है, ओरिजिन इवोल्यूशन है, विजार्ड ऑफ ज्योग्राफी मैंने पढ़ाया हुआ आप लोग को, वॉल्केनो, अर्थक्वेक्स, अर्थ का इंटीरियर क्या है ये सब पढ़ना है, वेगनर की थ्योरी पढ़नी है, है ना, ड्रिफ्टिंग थ्योरी है, प्लेट टेक्टोनिक पढ़ना है आप लोग को। वही लैंड फॉर्म प्रोसेस में weathering, mass wasting, erosion, depositional, soil formation, जितने भी लैंड फॉर्म के एजेंट है वो पढ़ने हैं आपको, सारे एजेंट जो मैं पढ़ाता हूँ आप लोग को जियोमॉर्फोलॉजी में वो पढ़ने हैं सारे। फिर क्लाइमेटोलॉजी देख लीजिए, काफी विस्तृत है, बहुत कुछ पढ़ना है इसमें, एटमॉस्फेयर कंपोजिशन है, एटमॉस्फेयर के एलिमेंट है, वेदर है, क्लाइमेट है, सोलर रेडिएशन है, इंसुलेशन है, इंसुलेशन से रिलेटेड काफी क्वेश्चंस आते हैं। वहीं heating and cooling of atmosphere जो मैं आप लोग को पढ़ाता हूँ क्लाइमेटोलॉजी में, देखिए सब कुछ है, conduction, convection, terrestrial radiation, advection, सारा मैं आपको पढ़ाता हूँ। वहीं टेम्परेचर के फैक्टर कंट्रोलिंग, जैसे टेम्परेचर का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे कंट्रोल होता है, इन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर भी इसमें है, एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन है, वेदर सिस्टम है, प्रेशर सिस्टम है, प्रेशर बेल्ट है, विंड प्लेनेटरी सिस्टम्स है, सीजनल लोकल विंड्स है, एयर मासेस है, फ्रंट्स हैं, ट्रॉपिकल एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन, सब कुछ वही है, बिल्कुल हूबहू वही है जो अपना यूनिट 2 है क्लाइमेटोलॉजी का। मैं आपको दिखा दूँ ये पूरा, आप अगर यहाँ पर देख रहे हो, आप देखो, आप इसको देखो, आपको मैं दिखाता हूँ। देखो ये है क्लाइमेटोलॉजी जो मैं आप लोग को पढ़ाने वाला हूँ। ये देखिए क्लाइमेटोलॉजी का है जो कोर्स स्टार्ट होगा अगस्त महीने में, ठीक है। आप देखो मैं इसमें क्या आपको पढ़ा रहा हूँ, मोशन ऑफ द अर्थ है, अर्थ का रोटेशन है, रिवोल्यूशन है, कंपोजिशन है, स्ट्रक्चर है, टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन है, हीटिंग ऑफ द अर्थ है, कूलिंग ऑफ द अर्थ है, हीट बजट ऑफ द अर्थ है, एटमॉस्फेयर का एयर प्रेशर है, विंड है, ट्राइसेलुलर मॉडल है, Coriolis force, jet stream, geostrophic, air masses है, फ्रंट्स है। देखिए El Nino, La Nina, southern oscillation है, cyclone, tropical cyclone, temperate cyclone, anti cyclone, local winds हैं, मीटियोरोलॉजिकल हैजार्ड्स हैं, थंडर स्टॉर्म है, हेल स्टॉर्म है, डिजास्टर्स हैं, tornado, heat wave, cold waves, drought, cloud burst, glacial lake, है ना। ये क्लाइमेट चेंज देखिए, कॉन्सेप्ट ऑफ क्लाउड क्या होता है, टाइप ऑफ प्रेसिपिटेशन क्या होता है, ये सारा कुछ वही है जो कि यहाँ पर हम लोग पढ़ रहे हैं। आप देखो यहाँ पर condensation, precipitation, condensation, dew, frost, fog, mist, cloud, rainfall type, सब कुछ है। और वर्ल्ड क्लाइमेट ग्लोबल कंसर्न भी है, तो सब कुछ वही है जो हम लोग यहाँ पर पढ़ते हैं डिटेल में। ये ओशनोग्राफी का सेक्शन है, बेसिक्स ऑफ ओशनोग्राफी है, ओशंस का डिस्ट्रीब्यूशन, टेम्परेचर, सैलिनिटी है, ओशन वाटर है, ओशन करंट्स के टाइड है, करंट्स है, सबमरीन रिलीफ्स के बारे में काफी क्वेश्चंस आते हैं, ये भी है। लाइफ ऑन द अर्थ है, बायोस्फीयर बेसिकली ये है, प्लांट्स के बारे में है, ऑर्गेनिजम्स के बारे में, बायोडाइवर्सिटी के बारे में, कंजर्वेशन के बारे में, इन्वायरमेंट का सेक्शन ये है। थोड़ा सा देखिए इन्वायरमेंट यहाँ इंडिया का है, इंडिया का लोकेशन है, इंडिया के बारे में सब कुछ यहाँ पर पूछा जाएगा। वहीं फिजियोग्राफी देखिए हम इंडिया की, तो इसमें स्ट्रक्चर रिलीफ देखना है, इंडिया के डिविजन्स देखना है, ड्रेनेज सिस्टम को देखना है, रिवर बेसिन को देखना है, वाटर शेड को देखना है, हिमालय को देखना है, पेनिनसुलर रिवर्स को देखना है, ये सारा कुछ पढ़ना है हम लोग को जो मैं पढ़ाता हूँ आप लोग को ज्योग्राफी में। वही क्लाइमेट, वेजिटेशन, सॉइल्स, ये भी इंडिया का ही है सारा कुछ। हैजार्ड्स देखिए इसमें अलग अलग देखिए, फ्लड है, क्लाउड बर्स्ट है, ड्रॉट्स है, टाइप्स एंड इम्पैक्ट्स है, अर्थक्वेक है, सुनामीज है, साइक्लोन है, लैंडस्लाइड्स है। ये जो आप देख रहे हो सिलेबस मैंने आपको अभी भी यहाँ पर दिखाया, देखिए ये हम लोग पढ़ रहे हैं हैजार्ड्स में, है ना, थंडर स्टॉर्म है, हेल स्टॉर्म है, क्लाउड बर्स्ट देखिए ये है, ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट है, ग्लोव ड्रॉट है, क्लाउड बर्स्ट हो गया, टॉर्नेडोज हो गए, सारा कुछ तो मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को बहुत ही डिटेल में, ठीक है। मतलब एक कंप्लीट तैयारी, कंप्लीट पैकेज आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा Unacademy. पेड कोर्सेज अगर आप मेरा ज्वाइन करते हो तो आप इस नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। वहीं फंडामेंटल ऑफ मैप्स भी है, प्रैक्टिकल ज्योग्राफी देखिए इसमें पूछा गया आपसे, कॉन्सेप्ट ऑफ जियोग्राफिकल डेटा है, मैट्रिक्स है, पॉइंट लाइन एरिया डेटा है, सारा कुछ रास्टर डेटा, वेक्टर डेटा आपसे पूछा गया है, जीआईएस है बेसिकली। ये मैप है, यहाँ पर मैप प्रोजेक्शंस है, मैप प्रोजेक्शंस हम लोग पढ़ते हैं, सारा पढ़ाता हूँ मैं, latitude, longitude, time, typology, constructions, part, properties of projections है, कोनिकल है, वन स्टैंडर्ड पैरेलल्स, मर्केटर, सारे प्रोजेक्शंस मैं पढ़ाता हूँ आप लोग को, आप मेरा कोर्स जाकर के देख सकते हो। इसके बाद टोपोग्राफिक मैप है, वेदर मैप है, स्केल्स वगैरह के बारे में भी है, है ना, सैटेलाइट देखिए, रिमोट सेंसिंग भी इसमें, तो हर एक चीज आपको बहुत ही अच्छे से, बहुत ही बढ़िया सिलेबस है इसका, बिल्कुल यूजीसी नेट को फॉलो करता हुआ सिलेबस है इसका। यूजीसी नेट का थोड़ा सा बड़ा होता है, लेकिन इसको थोड़ा सा शॉर्ट में रख करके ही किया गया। लेकिन देखिएगा डिटेल में क्वेश्चन तो पूछेगा ही पूछेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये पीपल यानी कि इन्वायरमेंट का सेक्शन देखिए, वर्ल्ड पॉपुलेशन, इन्वायरमेंट भी है, पॉपुलेशन भी है, पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन है, डेंसिटी है, ग्रोथ है, पॉपुलेशन चेंज है, ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में पूछा गया है, पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पूछा गया है। इसमें मॉडल्स भी होंगे, ठीक है, कई सारे मॉडल्स भी होंगे। ह्यूमन ज्योग्राफी देखिए, ह्यूमन एक्टिविटी, ये इकोनॉमिक ज्योग्राफी का सेक्शन है, प्राइमरी एक्टिविटी का, सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी एक्टिविटीज के बारे में, सेकेंडरी देखिए, टर्शरी, क्वाटरनरी, ये सारा प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, क्वाटरनरी को सबको एक एक करके अलग अलग करके डाल दिया है। ये तो बहुत डिटेल में हम लोगों ने पढ़ा हुआ है Unacademy प्लस पे, है ना। ह्यूमन सेटलमेंट की बात करें तो ये सेटलमेंट ज्योग्राफी है, अधिवास भूगोल, रूरल सेटलमेंट, अर्बन सेटलमेंट, इनके टाइप डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पूछा गया है। वहीं ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, ट्रेड के बारे में भी है, लैंड ट्रांसपोर्ट है, रोड, रेलवेज है, है ना, ये सारा कुछ देखिए हम लोग पढ़ते हैं इसको, सब कुछ पढ़ते हैं हम लोग इसको बहुत अच्छे से। वहीं रिसोर्स डेवलपमेंट की बात करें अगर हम, तो लैंड रिसोर्सेज के बारे में बेसिकली देखिए ये क्या है, एग्रीकल्चर लैंड यूजेस हैं, वीट लस्सी का मॉडल इसमें ऐड हो जाएगा। Wheat, rice, tea, coffee, cotton, jute, sugar cane, rubber, ये सब कुछ इसमें आपको पढ़ना है। बेसिकली जो जो आपका नकदी फ़सलें हैं उनके बारे में भी इसमें आपको पढ़ना है। मिनरल्स वगैरह पढ़ना है, डिस्ट्रीब्यूशन, आयरन हो गया, कॉपर हो गया, बॉक्साइट हो गया, ये हम लोग इन्वायरमेंट जो अपना इकोनॉमिक ज्योग्राफी है उसमें कवर करते हैं सारा कुछ। इंडिया का प्लानिंग रीजन मैंने आप लोग को पढ़ाया हुआ Geography of India में, सब कुछ यहाँ पर कवर होता है। ऐसा कुछ भी नहीं जो हम नहीं पढ़ते हैं और सब कुछ यहाँ पर मेंशन किया गया है। ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन, ट्रेन देख लीजिए, ट्रांसपोर्ट है, रेलवेज हैं, वाटरवेज हैं, ये सब कुछ आपका इंडिया का पढ़ना है इसमें, और इंडिया का मैं पढ़ाता हूँ, सिस्टमेटिकली पढ़ाता हूँ इसको मैं। इसके बाद है ज्योग्राफिकल पर्सपेक्टिव है, issues and problem, environmental pollution, urban waste disposal, urbanisation, rural urban migration है, स्लम की प्रॉब्लम है, लैंड डिग्रेडेशन है, ये सब कुछ हम लोग हैजार्ड में पढ़ते हैं, प्रॉब्लम्स में पढ़ते हैं। तो इतना सब कुछ आपको पढ़ना है, ये सिलेबस पूरे ज्योग्राफी का, ये पूरा सिलेबस आपको बहुत ही अच्छे से सिस्टमेटिकली मिल जाएगा। जो क्लासेस मैं लेता हूँ Unacademy पे, इन सब क्लासेस में आपको बहुत ही सिस्टमेटिकली मिल जाएगा। आप आ करके देख सकते हो, डिपेंड करता है आप लेना चाहें ना लेना चाहें, बात की बात है। आप एक बार आकर के देख सकते हैं कि क्या क्या चीजें आपको मैं यहाँ पर पढ़ाऊँगा। इतना डिटेल में आपको नहीं मिलेगा। लोगों का ये सोचना होता है कि सिर्फ यूजीसी नेट के लिए मैं पढ़ाता हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप मेरी ज्योग्राफी क्लास कर लो तो आपका कोई एग्जाम ऐसा नहीं है जो आप टारगेट ना कर पाओ। यूजीसी नेट के साथ साथ मैं इसमें और भी सब्जेक्ट्स, मतलब और भी टॉपिक्स पढ़ाता हूँ ताकि आपके दूसरे एग्जाम्स भी कवर हो सके। स्पेशली पीजीटी और Assistant Professor के लिए तो स्पेशली मैं यहाँ पर कवर करता हूँ। तो देर मत करिए, ऑफर आज लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट जुलाई को ट्वेंटी फाइव परसेंट का, ठीक है। आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, ये नंबर यहाँ पर दिया गया है। Thank you so much everyone. Video पसंद आया लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब जरूर करना और ये वीडियो दोस्तों को शेयर करना, क्योंकि डिटेल में सिलेबस के बारे में बताया गया, बहुत ही अच्छे से मैंने सिस्टमेटिकली बताया है। और इसके ऊपर हम लोग जल्दी ही क्लासेस भी शुरू करेंगे। इवन जो जनरल अवेयरनेस, यानी कि जो आपकी ये Paper 1 की क्लासेस है ना, इनके ऊपर भी क्लास में लेकर के आने वाला हूँ बहुत ही जल्दी, ठीक है। Thank you so much everyone, मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Take care, bye bye.